तो दोस्तों आज के वीडियो में हम रिव्यू करने जा रहे हैं muscle nectar के वे प्रोटीन को, क्योंकि ये one of the most selling products में से एक है, इसलिए इसको जानना और भी ज़्यादा जरूरी हो जाता है कि जो भी प्रोडक्ट हम अपनी हार्ड अर्न मनी से खरीद रहे हैं वो हमें हमारी मनी की पूरी वैल्यू देता है या नहीं देता है। तो हम इसके धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप सारे पॉइंट्स डिस्कस करेंगे, इसके प्राइस से लेके इसकी lab report तक कि जो प्रोटीन कंटेंट कंपनी क्लेम करती है उतना निकलता है या नहीं निकलता है। हर पॉइंट को डिस्कस करेंगे ताकि लास्ट में आप एक डिसीजन ले पाओ कि आपने इस प्रोडक्ट को खरीदना है या नहीं खरीदना है। तो शुरू करते हैं इसके प्राइस से। इसको मैंने अमेज़न से परचेज़ किया है वन सेवन नाइन नाइन रुपीज़ में, यानी कि अठारह सौ रुपये में। और दोस्तों कंपनी की तरफ से कंप्लीमेंट्री इसमें से मुझे एक ये प्रोटीन बार मिली है बीच में, जिसकी की एम आर पी नाइन्टी रुपीज़ है। तो कंपनी की तरफ से ये पहली छोटी सी खुशी दी जाती है, जैसे ही आप प्रोडक्ट को खोलते हो तो एक प्रोटीन बार का मिलना आपके चेहरे पे हल्की सी मुस्कान एक बार में तो ले ही आएगा। आगे आगे देखते हैं इसके जो बाकी फैक्टर्स हैं, बाकी पॉइंट्स हैं, वो आपके चेहरे पे मुस्कान लेके आते हैं या आपके चेहरे की मुस्कान उड़ा देते हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस इसके लेबल पे आते हैं तो लेबलिंग आप, आपको देखने में बहुत ही बढ़िया लगेगी। इसके बारे में एक चीज़ जो मुझे दिल से बहुत अच्छी लगी, जिसकी मैं तारीफ करना चाहूँगा, इसकी पैकेजिंग। जो इसकी सील है बहुत ही बढ़िया तरीके से पैक थी, ये देखिए। और इसके बाद इसके अंदर आपको एक ऐसा पैकेट दोस्तों और मिलेगा जिसके कारण कि आपका प्रोडक्ट मॉइस्चर से बचा रहेगा। इसको आपको अलग से किसी जार में डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसके साथ भी आप बढ़िया काम चला सकते हो। इसके बाद लेबल पे कंपनी मेंशन करती है कि हंड्रेड परसेंट प्रोटीन फ्रॉम वे, कि सारा जो प्रोटीन कंटेंट है वो वे से लिया गया है, सोए वगैरह से नहीं लिया गया। उसके बाद कंपनी मेंशन करती है कि 24 ग्राम ऑफ प्रोटीन मिलेगा आपको पर स्कूप में। स्कूप कितना कंपनी मेंशन करती है, 33 ग्राम्स का, जिसमें से हमें 5 ग्राम बी सी डबल ए मिलेंगे, 30 सर्विंग्स हमें टोटल मिलेंगी क्योंकि ये एक के जी की पैकिंग है। उसके बाद दोस्तों कंपनी लेबल पर ही लिखती है विद डाइजेस्टिव एंजाइम्स, कि इसमें एंजाइम्स डले हुए हैं जिसके कारण कि आपको ब्लोटिंग वगैरह नहीं होगी। नो कलरिंग एजेंट, इसमें कलरिंग के लिए कोई अलग से एजेंट इन्होंने ऐड नहीं किया। और नो थिकनिंग एजेंट, आपका जो प्रोटीन शेक है उसे थिक करने के लिए भी इसमें अलग से कोई केमिकल यूज़ नहीं किया गया, ये कंपनी ने लेबल पे मेंशन किया हुआ है। इसके बाद दोस्तों चलते हैं इसकी न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन के ऊपर। जैसे आप उस पर नज़र डालोगे सबसे पहले आएगा स्कूप साइज 33 ग्राम का। कंपनी ने यहाँ तो मेंशन नहीं किया ये हीपिंग है या लेवल स्कूप है, लेकिन जब हम इनके डायरेक्शन फॉर यूज़ में जाएंगे तो आप देखेंगे कि इन्होंने लिखा हुआ है शेक वन हीपिंग स्कूप ब्रैकेट में 33 ग्राम्स। सो अगर कंपनी के कोई अधिकारी देख रहे हो तो प्लीज़ आप अपनी न्यूट्रिशनल फैक्ट के ऊपर भी लिख दें कि स्कूप हीपिंग स्कूप में है। उसके बाद में दोस्तों ये बताते हैं कि एक स्कूप से हमें कैलोरीज मिलेंगी 121, जिसमें कि प्रोटीन मिलेगा 24 ग्राम, कार्बोहाइड्रेट्स मिलेंगे 4 ग्राम, शुगर 0, फैट 1 ग्राम।
उसके अलावा दोस्तों आगे हम चलते हैं कि ये जो मैक्रोस हमें प्रोटीन, कार्ब्स, फैट वगैरह मिल रहे हैं इन इंग्रेडिएंट्स में से आ रहे हैं, तो उसके लिए जल्दी से नज़र मारते हैं इंग्रेडिएंट लिस्ट के ऊपर। सबसे पहले आप देखेंगे प्रोटीन ब्लेंड। ब्लेंड का मतलब किन्हीं दो प्रोटीन्स का combination, whey protein concentrate and whey protein isolate, emulsifier, sunflower lecithin. दोस्तों बहुत सारी कंपनियां आज की डेट में अपना लेसिथिन वो लेबल के ऊपर मेंशन नहीं करती, तो ये इनको ट्रांसपेरेंसी के लिए थम्स अप है कंपनी को कि इन्होंने ऊपर ही लिख दिया है, नहीं तो हमें यहाँ तो कस्टमर केयर से फ़ोन करके पूछना पड़ता है, तो यहाँ कोई और तरीका देखना पड़ता है या कई बार इस पॉइंट को हमें स्किप करना पड़ता है। उसके आगे cocoa powder, flavours, enzymes blend, उसके बाद स्टेविया है जो कि एक नेचुरल शुगर है, और सुक्रालोज। ये होगी दोस्तों इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट। इसके बाद में हम चलते हैं इनके अमीनो एसिड प्रोफाइल के ऊपर। अमीनो एसिड प्रोफाइल कंपनी ने पर सर्विंग बहुत ही अच्छे तरीके से मेंशन किया हुआ है। अगर हम इनका समअप करें तो कंपनी क्लेम करती है इनके स्कूप में हमें प्रोटीन मिलेगा 24 ग्राम्स और अमीनो एसिड का समअप करने पे हमें मिलेगा 21.79 ग्राम। इसके बाद दोस्तों फिल्ट्रेशन मेथड कंपनी ने अपने लेबल पर मेंशन नहीं किया हुआ, लेकिन इन्होंने वेबसाइट पे बताया हुआ है। इनका जो प्रोडक्ट है अल्ट्रा फिल्टर टेक्नोलॉजी के साथ फिल्टर होता है, जो कि एक नेचुरल टेक्निक है आपके प्रोटीन सप्लीमेंट को फिल्टर करने की। ये चीज़ें हो गई जो आप लेबल देख के पता कर सकते हो। अब हम जल्दी से बढ़ते हैं उस सेगमेंट की तरफ जिसके लिए आपको इसे परचेज करना पड़ेगा। सबसे पहले देखते हैं स्कूप की एक्यूरेसी। कंपनी क्लेम करती है 33 ग्राम का हीपिंग स्कूप, हम देखते हैं कितना आता है। एक हीपिंग स्कूप ले लिया अपने सप्लीमेंट का, जैसे इनको हमने अपने कप में डाला और ये आता है 32 ग्राम्स। कंपनी क्लेम करती है हीपिंग स्कूप 33 ग्राम्स का और मेरे वेइंग स्केल पे आता है 32 ग्राम्स, क्योंकि दोस्तों हीपिंग स्कूप में एक आधे ग्राम की एरर आ जाती है। इसके बाद हम आगे चेक करते हैं इसकी मिक्सेबिलिटी, कि इस प्रोडक्ट की मिक्सेबिलिटी कैसी है। इसके लिए हमने अपने शेकर में एज ऑलवेज थोड़ा सा पानी लिया हुआ है, ये इसमें डाल दिया हमने अपना सप्लीमेंट। इसको 8-10 सेकंड शेक करने से हमें इसकी मिक्सेबिलिटी पता चल जाएगी। तब तक मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिलती रहे ऐसे ही वीडियो आपके लिए और लाने की। ये लीजिए दोस्तों, मिक्सेबिलिटी तो इस प्रोडक्ट की बहुत बढ़िया है, किसी भी तरह के मेजर या टाइनी लम्स आपको इसमें नज़र नहीं आएंगे। हमने इसका फ्लेवर ऑर्डर किया था डच चॉकलेट, देख लेते हैं किस तरह का फील होता है।
फ्लेवर इस प्रोडक्ट का बहुत बढ़िया है, फ्लेवर से आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। अब जल्दी से चलते हैं उस सेगमेंट की तरफ जिसका आप सबको बेसब्री से इंतजार था, और वो है इस प्रोडक्ट की प्रोटीन की lab report. कंपनी ने क्लेम किया था एक स्कूप में 24 ग्राम प्रोटीन, जो कि हो जाएगा 72.72%। और मेरी lab report में जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे यह है 72.03%। ये lab report मैंने कराई है एज इज बेसिस पे। अगर हम इसको ड्राई बेसिस पे कन्वर्ट करते हैं तो ये 5% और भी बढ़ जाएगा, यानी कि ये आपको कोई 75% के आसपास मिल जाएगा। सो कंपनी जितना क्लेम करती है उससे इनका प्रोटीन कंटेंट ज़्यादा है। तो ये था दोस्तों मेरी तरफ से इस प्रोडक्ट का ऑनेस्ट रिव्यू। खरीदना ना खरीदना पूरी तरह से आपकी अपनी मर्जी है। मिलते हैं अगले वीडियो में।